अस्सलामुअलैकुम everyone and welcome to my channel Aspirants of Future. As you all know that last four video lectures में हमने simplification tricks से रिलेटेड एक सीरीज स्टार्ट की थी, तो आज हम उस सीरीज का पार्ट फाइव डिस्कस करने जा रहे हैं। प्रीवियस फोर पार्ट्स के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो इस चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पार्ट फाइव में हम इस तरह की एक्सप्रेशंस को सिंप्लीफाई करना सीखेंगे। पार्ट फोर में हमने सेम एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करना सीखा था, लेकिन वहां पर स्केयर्स नहीं थे। यहां पर दोनों टर्म्स के ऊपर पावर टू है, स्केयर्स एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो इसको कैसे trick के साथ सॉल्व करना है ये हम इस पार्ट में सीखेंगे। तो सबसे पहले कुछ निशानियां हैं वो आपने फॉलो अप हैं, वो आपने फॉलो अप करनी है। Tricks फॉलो करने के लिए सबसे पहले ये देखना है कि जो दोनों डिजिट्स दिए गए हैं that is seven and five, उनके दरमियान में जो डिफरेंस है वो टू का डिफरेंस होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि सेवन और फाइव के दरमियान में टू का डिफरेंस है, तो पहली निशानी फुलफिल हो रही है। सेकंड आपने ये देखना है कि जो पहली एक्सप्रेशन है उसके ऊपर पॉजिटिव साइन हो और नीचे नेगेटिव साइन हो, और दूसरी फ्रैक्शन में वो रिवर्स होना चाहिए, ऊपर नेगेटिव होना चाहिए और नीचे पॉजिटिव होना चाहिए। तो दूसरी चीज़ भी फुलफिल हो गई। और तीसरी चीज़ आपने ये देखनी है कि यहाँ पर अगर स्केयर एग्जिस्ट कर रहे हैं दोनों टर्म्स के, तो आप देखें कि आपके पास पावर टू आ रही है पहली टर्म में भी और दूसरी टर्म में भी पावर टू आ रही है, ये तीसरी, और वो दोनों एक्सप्रेशंस आपस में एड अप हो रही हैं, दरमियान में प्लस साइन है। तो इसका क्या trick है वो आप गौर से देखिए। जो दोनों डिजिट्स हैं उनको आपने आपस में एड अप करना है, उनका स्केयर लेना है और टू माइनस कर देना है, आपके पास आंसर आ जाएगा। यानी कि seven plus five whole square minus two, तो सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व का स्केयर वन फोर्टी फोर, तो वन फोर्टी फोर, तो वन फोर्टी फोर में से टू माइनस कर देंगे तो वन फोर्टी टू डायरेक्टली इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। अब इसी trick से रिलेटेड एक और क्वेश्चन नीचे आपके सामने शो किया गया है। इसमें क्या वैल्यूज हैं under root thirteen plus under root eleven. तो सारी निशानियां पहले फुलफिल करें, फिर trick लगाएं और डायरेक्टली आंसर निकालें। सबसे पहले क्या है अंडर रूट इलेवन, दोनों वैल्यूज के दरमियान में टू का डिफरेंस है, थर्टीन और इलेवन के दरमियान में टू का डिफरेंस है, तो पहली निशानी फुलफिल हो गई। सेकंड देखिए, जो पहली एक्सप्रेशन है उसके ऊपर पॉजिटिव साइन और नीचे नेगेटिव साइन होना चाहिए, और दूसरी एक्सप्रेशन में ऊपर नेगेटिव और नीचे पॉजिटिव साइन होना चाहिए, दूसरी निशानी भी फुलफिल हो गई। थर्ड देखिए, दोनों एक्सप्रेशन के पास पावर टू है, पहली एक्सप्रेशन के पास भी पावर टू, दूसरी एक्सप्रेशन के पास भी पावर टू है। और लास्ट चीज क्या है कि दोनों फ्रैक्शंस आपस में एड अप हो रही हैं, तो इसके लिए क्या trick होगी, दोनों डिजिट्स को आप आपस में एड अप करेंगे, उसका स्केयर लेंगे और टू माइनस कर देंगे। तो thirteen plus eleven whole square minus two, thirteen plus eleven twenty four होता है, ट्वेंटी फोर का स्केयर फाइव सेवन का स्केयर फाइव सेवेंटी सिक्स, उसमें से टू माइनस कर देंगे तो फाइव सेवेंटी फोर इस एक्सप्रेशन का डायरेक्ट आपके पास आंसर आ जाएगा।
अब इसी trick से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है, लेकिन इसमें थोड़ी सी मॉडिफिकेशंस है कि दोनों फ्रैक्शंस के दरमियान में माइनस का साइन एग्जिस्ट कर रहा है। प्रीवियस क्वेश्चन में दोनों फ्रैक्शंस के दरमियान में प्लस का साइन था, तो माइनस का साइन आ जाए तो फिर इसको कैसे सॉल्व करना है ये हम यहाँ सीखने लगे हैं। तो सबसे पहले दोनों वैल्यूज के दरमियान में जो डिफरेंस है वो टू का डिफरेंस होना चाहिए, टू का डिफरेंस होना चाहिए। तो सेवन और फाइव के दरमियान में आप देख सकते हैं कि टू का डिफरेंस है, पहली निशानी फुलफिल हो गई। इसके बाद देखिए पहली एक्सप्रेशन में ऊपर पॉजिटिव साइन और नीचे नेगेटिव साइन, और दूसरे एक्सप्रेशन में ऊपर नेगेटिव और नीचे पॉजिटिव साइन, ये भी फुलफिल हो गई। और दोनों टर्म्स के ऊपर पावर टू है, ये भी फुलफिल हो गया। और आपके पास दोनों एक्सप्रेशन माइनस हो रही हैं, तो उसके लिए क्या trick है ये आप गौर से सुनिएगा। इसकी ये trick है कि टू टाइम्स दोनों वैल्यूज को एड अप कर देना है, प्लस उसके बाद आपने दोनों वैल्यूज को अंडर रूट के साथ मल्टीप्लाई कर देना है। तो आप क्या लिखेंगे, two into seven plus five into under root seven multiply by under root five. तो सेवन प्लस फाइव आपके पास ट्वेल्व होता है और अंडर रूट सेवन और अंडर रूट फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे तो अंडर रूट थर्टी फाइव आ जाएगा। टू को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो twenty four under root thirty five ये आपके पास इस एक्सप्रेशन का फाइनल आंसर आ जाएगा। अब इसी एक्सप्रेशन से रिलेटेड एक और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नीचे देखिए माइनस साइन के साथ पहली निशानी क्या है कि थर्टीन, थर्टीन और इलेवन दो डिजिट्स हैं, दोनों के दरमियान में टू का डिफरेंस आ गया। पहले एक्सप्रेशन में ऊपर पॉजिटिव साइन नीचे नेगेटिव साइन, और दूसरे एक्सप्रेशन में ऊपर नेगेटिव और नीचे पॉजिटिव साइन, और दोनों एक्सप्रेशन पे ऊपर पावर टू है और दोनों एक्सप्रेशंस आपस में माइनस हो रही हैं, दोनों फ्रैक्शंस के दरमियान में माइनस का साइन है। तो क्या trick होती है, टू टाइम्स दोनों वैल्यूज एड अप हो जाएंगी मल्टीप्लाइड बाय दोनों वैल्यूज अंडर रूट के साथ मल्टीप्लाई कर देनी है। तो two into thirteen plus eleven into under root thirteen multiply by under root eleven. तो थर्टीन और इलेवन को एडअप करें तो वो आपके पास ट्वेंटी फोर आ जाएगा और thirteen eleven are one forty three under root के साथ आ जाएगा। Two into twenty four forty eight होता है, तो forty eight under root one forty three ये ऑप्शन को trick के साथ सॉल्व करके आंसर आ जाएगा। जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ये अब आप लोगों के लिए क्विज है, इसमें देखें दो वैल्यूज दी गई हैं फाइव और थ्री और दोनों स्केयर्स के साथ हैं। ऊपर वाला क्वेश्चन पॉजिटिव साइन के साथ और नीचे वाला क्वेश्चन माइनस साइन के साथ है। तो वीडियो को इधर पॉज करें, इन दोनों क्वेश्चन को सॉल्व करें और नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप लोगों के क्या आंसर्स आए हैं। जो स्टूडेंट्स गेट, नेट और हैट की preparation के लिए हमारा one to one online course join करना चाहते हैं वो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या दिए गए ईमेल पर कांटेक्ट कर सकते हैं। उनको इंशाल्लाह बेस्ट लेवल preparation करवा। Thank you so much for watching full video. Please like, share and subscribe for more video lectures. Take care. Allah Hafiz. Assalamu alaikum.